प्रिय छात्रों नमस्कार, निवास क्लासेज में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको वर्ग छः का गणित Prashnawali 13.1 का प्रश्न संख्या छः से हल करके बताएंगे। दोस्तों पिछले वीडियो में हम आपको प्रश्न संख्या एक से लेकर पाँच तक का सॉल्यूशन अच्छी प्रकार से हल करके बताए थे। तो आज के वीडियो में हम आपको प्रश्न छः से क्वेश्चन हल करके बताएंगे। तो प्रश्न संख्या छः में है, एक समअष्टभुज का परिमाप छियासठ सेमी है। दोस्तों यहाँ समअष्टभुज का परिमाप दिया गया है, तो आपको ज्ञात करना है प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए, ठीक है, ये आपको ज्ञात करना है। तो ये प्रश्न तो आप समझ गए, अब ये समअष्टभुज किस प्रकार से बनता है ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो प्रश्न आप समझ चुके हैं, चलिए इसको हम आपको बताते हैं कि इसको कैसे हल करना है। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हमने यहाँ पे समअष्टभुज का फिगर बना लिया। तो आप यहाँ एक बार पुनः समझ लें। दोस्तों समअष्टभुज में क्या होता है कि सभी भुजाएं आपस में क्या होती है, बराबर होती है। तो टोटल इसमें भुजाएं कितना हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः। दोस्तों इसमें टोटल भुजाएं कितना हो गई, छः। तो आपको यहाँ लिखना है, ठीक है, इस तरह से लिखना है कि माना समअष्टभुज का भुजा, ठीक है, इस तरह से पहले आपको लिखना है कितना होता है, तो वो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको इस तरह से लिखना है कि माना कि समअष्टभुज का भुजा ए। अब दोस्तों यहाँ पे हमने ए क्यों माना है, क्योंकि यहाँ तो समअष्टभुज का कोई भुजा का मान नहीं दिया गया है। जैसा कि प्रश्न में दिया गया था परिमाप छियासठ सेमी। दोस्तों यहाँ पे परिमाप इसका दिया गया था, भुजा तो नहीं दिया गया, इसलिए हमने क्या किया, भुजा को क्या मान लिए, ए मान लिए। जैसा कि आप यहाँ कर भी सकते हैं, ठीक है, भुजा ए, ये सभी को क्या किए हैं, माने हैं, इसलिए हमने लिखा है माना कि समअष्टभुज का भुजा बराबर ए, ठीक है। आपको भी इस तरह से बना देना है। अब आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ लिखना है प्रश्न से, इस तरह से आपको यहाँ लिखना है प्रश्न से। दोस्तों भुजा बराबर क्या है, ए है, ठीक है, और आपको ये मान देना है। तो टोटल भुजा कितना हो गया है, गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः है। तो आपको यहाँ लिखना है छः गुना ए, यानी भुजा बराबर ए देना है आपको यहाँ इस तरह से, ठीक है। अब आपको परिमाप का मान दे देना है, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा टोटल, आप यहाँ मान दे सकते हैं। और यहाँ पे क्या था, परिमाप, ठीक है। तो परिमाप दिया था प्रश्न में, तो आपको लिखना है परिमाप बराबर कितना दे रखा है, छियासठ सेमी, ठीक है। तो आपको ये भी लिख देना है। अब आपको भुजा का मान ज्ञात करने का है, ठीक है। तो चलिए इसको ज्ञात कर लेते हैं कितना लंबाई आता है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि ए कॉमन करते हैं, ठीक है। तो ए कॉमन किया तो यहाँ पे मान आएगा क्या, छियासठ बटा में छः, ठीक है। गुना का मान पक्षांतर होने पे भागा में आ जाएगा, ठीक है। और ये सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर। अब यहाँ छः से भागा दीजिए छियासठ में, ठीक है। तो छः कम छः, छः कम छः, यानी कि ये ग्यारह बार में। तो दोस्तों यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि ए बराबर क्या आ गया, ग्यारह सेमी आ गया, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। तो आप इस तरह से इस क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। आपको इसी तरह से हल करना है।
तो नेक्स्ट प्रश्न संख्या सात नंबर को इसी तरह से हल करेंगे। तो प्रश्न संख्या सात में है, एक धागे का टुकड़ा 24 सेमी लंबाई का है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे धागे का टुकड़ा का जो लंबाई दिया गया है 24 सेमी का, ठीक है, तो आप यहाँ समझ सकते हैं। तो प्रत्येक भुजा की लंबाई क्या होगी यदि उस धागे से बनाया जाता है, मतलब धागा का जो टुकड़ा है 24 सेंटीमीटर का, उस 24 सेंटीमीटर से सभी भुजाएं से कुछ ना कुछ बनाए जाते हैं, जैसा कि प्रश्न ए बी सी में आप देख सकते हैं। यहाँ प्रश्न ए में है एक वर्ग बनाया जाता है, ठीक है, तो आपको वर्ग बनाना है, एक समबाहु त्रिभुज बनाया जाता है और सी में है एक समष्टभुज बनाया जाता है। तो ये सभी को आपको क्या ज्ञात करना है, आप यहाँ देख सकते हैं प्रत्येक भुजा की लंबाई क्या होगी, मतलब ये आपको लंबाई ज्ञात करना है और साथ ही भुजा भी, ठीक है। तो ये तो आप समझ गए। चलिए इस प्रश्न का उत्तर कैसे देना है इसको हल करके बताते हैं। तो आपको इस प्रकार से वर्ग को बना लेना है, ठीक है। अब आपको प्रश्न के अकॉर्डिंग समझकर यहाँ पे हल में लिखना है। तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग आपको लिखना है धागे के लंबाई 24 सेंटीमीटर और इसे आप परिमाप भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो प्रश्न ए में बताया गया था वर्ग, ठीक है, तो वर्ग में आपको समझना है कितना भुजा टोटल, एक दो तीन चार, ठीक है, ये टोटल चार है। तो अब आपको इसमें ज्ञात करना है वर्ग का भुजा, ठीक है, यानी इन सभी का मान ज्ञात करना है, कितना मान आएगा। तो यहाँ आपको लिखना है वर्ग का भुजा बराबर, ठीक है, तो वर्ग का भुजा बराबर होता है दोस्तों परिमाप बटा भुजा, ठीक है। तो दोस्तों परिमाप तो आपको दिया है, तो पहले आप यहाँ लिखिए फॉर्मूला के रूप में, ठीक है, परिमाप बटा क्या होता है भुजा। तो दोस्तों भुजा कितना है, एक दो तीन चार, टोटल चार भुजा है, तो आप यहाँ चार करेंगे, ठीक है। उसके बाद बराबर का साइन लगाना है दोस्तों परिमाप, तो धागे की लंबाई यहाँ परिमाप के रूप में दिया गया है, तो आपको यहाँ लिख देना है चौबीस सेमी, ठीक है, चौबीस और बटा में चार, आप सेमी लगा हुआ है तो सेमी लगा दीजिए। उसके बाद इसको काटिए तो चार छक चौबीस, ठीक है, तो इसीलिए इसका आंसर आ जाएगा कितना, छः सेमी, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। आप इसको इस तरह से ज्ञात कर सकते हैं, तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ आप सात के बी में देख सकते हैं, यहाँ बताया गया कि एक समबाहु त्रिभुज बनाइए, ठीक है, यानी कि एक समबाहु त्रिभुज बनाना है और उसका भी भुजा का लंबाई ज्ञात करना है, ठीक है। तो चलिए एक समबाहु त्रिभुज को पहले बनाते हैं और उसको हल करते हैं। तो दोस्तों आप इस तरह से समबाहु त्रिभुज को बना लीजिएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि समबाहु त्रिभुज में तीनों भुजा आपस में क्या है, बराबर है, ठीक है। और यहाँ पे हमने लिख रखा है समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर 24 सेंटीमीटर, जैसा कि प्रश्न में दिया गया था। पुनः आप प्रश्न को देख सकते हैं। तो आप यहाँ प्रश्न में देख सकते हैं एक धागे का टुकड़ा 24 सेमी लंबाई का है, ठीक है, और प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात करना है। तो दोस्तों इस धागे के टुकड़े से ही ये टोटल इसमें तीन प्रश्न दिया गया, तीनों में ही आपका उसका परिमाप क्या होगा, 24 सेंटीमीटर होगा। तो इसीलिए हमने सात के बी में लिखा है एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि ये प्रश्न आप समझ गए हैं, ठीक है। चलिए इसको हल करते हैं। तो आपको इस प्रकार से लिख लेने के बाद अब आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो लिखिएगा, इसलिए आपको लिखना है समबाहु त्रिभुज का भुजा बराबर, ठीक है। पहले ये आपको लिख लेना है। तो आपको इसी तरह से लिखना है पहले, इसीलिए समबाहु त्रिभुज का भुजा बराबर। तो दोस्तों समबाहु त्रिभुज का भुजा बराबर होता है परिमाप बटा तीन, चूंकि समबाहु त्रिभुज में कितना भुजा टोटल एक दो तीन, इसलिए हमने यहाँ पे परिमाप बटा तीन लिखा है, ठीक है। अब आपको इसका मान देना है। तो दोस्तों परिमाप मान यहाँ दे रखा है, ठीक है, लिखना है आपको चौबीस बटे में तीन और सेंटीमीटर लगा हुआ है तो आप सेंटीमीटर लगाइएगा। तो तीन से भागा जब चौबीस में कीजिएगा तो दोस्तों ये आठ बेरी पूरा पूरी कट जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा आठ, ठीक है, सेंटीमीटर। ये है इसका राइट आंसर। तो आप इस तरह से इसको हल कर सकते हैं, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से सात का सी को हल करेंगे। तो प्रश्न के साथ सी देख सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं सी में एक समअष्टभुज। अब दोस्तों क्या करना है, इसी की सहायता से आपको एक बनाना है, क्या, समअष्टभुज बनाना है, और इसका भी परिमाप यहाँ हो जाएगा चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो चलिए पहले इसको हम लिख लेते हैं और फिगर को बना लेते हैं। तो दोस्तों आपको इस तरह से लिखना है, समअष्टभुज का भुजा बराबर परिमाप बटा छः। दोस्तों ऐसा क्यों हमने लिखा है, तो दोस्तों आपको प्रश्न में बताया गया था भुजा का लंबाई ज्ञात करना है, ठीक है। तो भुजा का लंबाई ज्ञात करने के लिए आपको ज्ञात करना है पहले क्या, उसका भुजा। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि इसमें तो भुजा का मान ही नहीं दे रखा है, ठीक है। तो इसीलिए हमने क्या किए हैं कि इसमें टोटल कितना मान है, छः मान, यानी कि छः भुजा है, एक दो तीन चार पाँच छः, इसलिए यहाँ पे लिखा है छः यानी परिमाप बटा छः। तो यहाँ परिमाप दे रखा है, अब आपको इसको हल करना है, ठीक है। तो परिमाप का मान कितना हो गया, चौबीस, तो आपको लिखना है चौबीस बटे में छः। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ परिमाप का मान दे रखा है सेंटीमीटर में, ठीक है। तो आपको सेंटीमीटर भी लगा देना है। अब आपको इसको भागा देकर काट देना है, तो छः चौक चौबीस, ठीक है। तो इसीलिए इसका आंसर आएगा चार सेंटीमीटर, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि साथ में ए बी सी ये तीनों प्रश्न आप अच्छी प्रकार से समझ गए। तो इसी तरह से प्रश्न संख्या आठ को हल करेंगे, ठीक है। तो प्रश्न संख्या आठ में है, तो आप यहाँ देख सकते हैं 80 मीटर भुजा वाले वर्गाकार बगीचे के चारों ओर बाड़ लगाने का व्यय 25 रुपये प्रति मीटर की दर से ज्ञात कीजिए। दोस्तों ये प्रश्न में आपको वर्ग दिया गया है, ठीक है, 80 मीटर का उसका भुजा, ठीक है। तो आपने उसको क्या करना है कि उस वर्ग में वाड़ लगाया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों उस वाड़ लगाने के लिए टोटल व्यय कितना हो रहा है, 25 रुपये की प्रति मीटर की दर से व्यय हो रही है। तो उसका क्या करना है कि उसकी दर ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ये प्रश्न समझ गए, तो चलिए इसको हल करते हैं।
तो आपको इस तरह से पहले लिख लेना है, ठीक है। अब इस तरह से लिखने के बाद अब आपको वर्ग का बाड़ लगाने का जो व्यय था, ठीक है, अब उसका दर ज्ञात करने के लिए अब आपको यहाँ पे क्या ज्ञात करना है कि वर्ग का परिमाप, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं वर्ग, ठीक है, वर्ग का परिमाप, ठीक है, आपको इस तरह से लिखना है वर्ग का परिमाप बराबर। दोस्तों वर्ग का परिमाप बराबर होता है चार गुना भुजा, ठीक है। तो बस आपको इस तरह से फॉर्मूला पहले लिख देना है, ठीक है, चार गुना भुजा। दोस्तों यहाँ चार है, चार का मान तो वास्तविक यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब उसके बाद भुजा का मान 80 मीटर, तो बस आपको यहाँ 80 मीटर लगा देना है। अब आपको इसको गुणनफल ज्ञात कर लेना है, तो यहाँ पे हो जाएगा चार गुना जीरो करेंगे तो जीरो, आठ चौक बत्तीस, ठीक है, मीटर लगा हुआ है तो मीटर लगाएंगे। दोस्तों अब ये आप समझ गए, ये वर्ग का परिमाप निकल चुका है। अब आपको इस वर्ग में जो वार लगाने का जो खर्च है पहले वो आपको इसमें लिख लेते हैं, तो कितना उसका टोटल दर आएगा वो ज्ञात हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ लिखना है पहले वार लगाने का खर्च, ठीक है, इस तरह से पहले आपको यहाँ एक लाइन भाषा लिख देना है। तो इस प्रकार से आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद अब आपको टोटल मान से गुना करना है। तो दोस्तों वार लगाने का जो खर्च हो रहा था कितना हो रहा था, 25, तो आपको यहाँ लिखना है 25, ठीक है। उसके बाद गुना में टोटल परिमाप क्या निकल के आ गया है 320 मीटर, तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है 320, ठीक है। अब आपको इसको गुना करना है, तो दोस्तों इसको आप गुना अच्छी प्रकार से कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हमने गुना कर रखा है तो इसलिए इसको डायरेक्ट आंसर यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। तो आप इसका आंसर इस तरह से ज्ञात कर सकते हैं, ये आपका राइट आंसर है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप प्रश्न संख्या 8 भी अच्छी प्रकार से समझ गए। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों अगर आपको समझने में थोड़ा सा भी कठिनाई हो रही होगी तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो प्रश्न संख्या 9 में है, राधा 80 मीटर लंबाई और 45 मीटर चौड़ाई वाले आयत के चारों ओर दौड़ती है, ठीक है, और सीमा 75 मीटर भुजा वाले वर्ग के चारों ओर दौड़ती है, तो कौन कम दूरी तय करती है ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग इस तरह से आपको पहले फिगर बना लेना है और उस फिगर में मान भी दे देना है। अब आपको प्रश्न के अकॉर्डिंग ज्ञात करना है कि राधा कम दूरी तय करती है या सीमा कम दूरी तय करती है, ये दोनों में कौन कितना कम कर रही है ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो चलिए पहले हम यहाँ पे ज्ञात करते हैं राधा के लिए, ठीक है। तो आपको लिखना है राधा के लिए, यहाँ लिख लेते हैं राधा, ठीक है, राधा के लिए। आपको भी अपने कॉपी पे इस तरह से पहले लिखना है राधा के लिए, ठीक है। तो चलिए राधा के लिए तो आयत बन रहा था, ठीक है, तो आपको लिखना है आयत का परिमाप। तो यहाँ लिखना है आयत का परिमाप, ठीक है। आपको इस प्रकार से फॉर्मूला लगा लेना है, ठीक है। तो आयत का परिमाप होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है, यानी कि two into L plus B, इसको अंग्रेजी में शॉर्ट नाम कर सकते हैं।
तो अब आपको इसको ज्ञात करना है, तो दो यहाँ पे है तो दो रखना, ठीक है, इस तरह से आप रख सकते हैं। और यहाँ पे दिया गया है एल का मान कितना, अस्सी, तो आपको यहाँ देना है अस्सी प्लस बी का मान पैंतालीस है, तो आपको यहाँ पैंतालीस को पुट करना है, ठीक है। अब आपको यहाँ करना क्या है कि दो को दो ही लिखेंगे गुना के रूप में, ठीक है। उसके बाद चूंकि यहाँ कोई भी साइन नहीं है तो गुना का यानी कि इंटू रहता है तो गुना बदल सकते हैं। अस्सी और पैंतालीस को जोड़ के यहाँ इसमें गुना करना है, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, जीरो और पाँच, पाँच आठ चार बारह, इतना। अब आपको इसमें गुना करना है, तो जब इसको गुना कीजिएगा तो इसका आंसर आएगा अढ़ाई सौ, ठीक है, इस तरह का। दोस्तों इसमें मीटर लगा हुआ था तो आप इसको आंसर मीटर भी लगा सकते हैं। तो ये राधा के लिए निकल के आ गया, ठीक है। अब आपको ज्ञात करना है सीमा के लिए, ठीक है। तो चलिए हम आपको यहाँ पे सीमा के लिए ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ आपको इस तरह से अपने लाइन बना लेते हैं। अब यहाँ लिखते हैं सीमा के लिए, ठीक है, सीमा के लिए इस तरह से आपको लिखना है और सीमा के लिए ज्ञात करना है। तो दोस्तों सीमा के लिए वर्ग बन रहा था, ठीक है, तो आपको लिखना है वर्ग का परिमाप। तो यहाँ लिख लेते हैं वर्ग का परिमाप बराबर, तो इस प्रकार से लिखना है वर्ग का परिमाप बराबर। तो दोस्तों वर्ग का परिमाप का फॉर्मूला होता है, तो आपको लिखना है चार गुना भुजा। इस तरह से पहले आपको लिखना है चार गुना भुजा, क्योंकि वर्ग में क्या है एक दो तीन चार, इसलिए हो गया चार गुना भुजा, ठीक है। अब आपको मान यहाँ को रखना है, तो दोस्तों आपको लिखना है पहले चार तो चार ही रहेगा, ठीक है, गुना भुजा का मान दे रखा है क्या पचहत्तर, अगर ये भुजा पचहत्तर है तो ये भी पचहत्तर, ये भी पचहत्तर और ये भी पचहत्तर, क्योंकि वर्ग आपस में बराबर होते हैं, इसलिए आपको यहाँ पचहत्तर मीटर से क्या कर देना है, गुना कर देना है, ठीक है। जब इसको गुना कीजिएगा तो इसका राइट आंसर आ जाएगा कितना, पाँच चौक बीस, सात चौके अट्ठाईस और दो उनतीस तीस, ये तीन सौ मीटर आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये दोनों में आप तुलना कर सकते हैं कि कौन कितना कम है। तो आप यहाँ देख सकते हैं राधा के लिए क्या आंसर आया है अढ़ाई सौ मीटर, ठीक है, और सीमा के लिए आंसर आया है तीन सौ मीटर। तो ये दोनों में आप देख सकते हैं कि कम दूरी कौन तय कर रहा है, ठीक है। तो ये आप यहाँ देख सकते हैं, तो ये अढ़ाई सौ और ये तीन सौ है, मतलब ये राधा जो है कम दूरी तय करती है। तो आपको लिखना है, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा क्या, राधा कम दूरी तय करती है, ठीक है। अब आपको यहाँ स्पष्ट दिख रहा होगा, तो आपको बस इसी तरह से आंसर ज्ञात कर लेना है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप ये प्रश्न नौ भी अच्छी प्रकार से समझ गए। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों बस ये प्रश्न संख्या नौ तक का इस चैप्टर में था, ठीक है। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे अगले क्वेश्चन का सॉल्यूशन, ठीक है।